10 वर्षों में 12 गुना, यानी यदि हम 2013 में एक लाख रुपए इन्वेस्ट किए होते तो आज के दिन में उसकी वैल्यू 12 लाख हो जाती, और यदि 10 लाख किया होता तो शायद एक करोड़ 20 लाख। है ना आश्चर्य की बात जनाब, ये कोई जादू नहीं है, बल्कि mutual fund ने पिछले 10 वर्षों में ये रिटर्न दिया हुआ है। आज हम बात करेंगे उन सेगमेंट्स की जिनका 10 ईयर का CAGR 15% या उससे अधिक है, और उन सेगमेंट में से small cap सेगमेंट ने आउट परफॉर्म किया है बाकी सारे Funds को, और उस small cap सेगमेंट में 8 ऐसे Funds हैं जिन्होंने, जिनका रिटर्न पिछले 10 साल में 5 गुना से लेके 12 गुना तक हो गया है। आज हम चर्चा करेंगे उन्हीं सेगमेंट्स की और small cap के उन Funds के बारे में। यदि मेरा ये वीडियो आपको पसंद आए, इसे लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। कुछ चीज़ें अच्छी लगी हो कमेंट करके बताएं, कुछ चीज़ें अच्छी नहीं लगी हो इसके बारे में ज़रूर बताएं। और यदि आप पहली बार हमारे चैनल को विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब करें और बगल में बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हमारे सभी नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको लगातार मिलती रहे। एस वन TaxFin में आपका एक बार फिर से स्वागत है। मेरा नाम डीएम झा है।
इस पर आगे चर्चा करने के पहले हम बताना चाहेंगे, small cap सेगमेंट में पिछले 12 महीनों में सबसे अधिक कैश नेट इनफ्लो हुआ है और यह करीब 25,000 करोड़ से थोड़ा सा अधिक है। दूसरी बात, जैसे कि हम पहले चर्चा कर चुके हैं, पिछले 10 वर्षों में small cap का रिटर्न बाकी सभी सेगमेंट से अधिक है। Small cap सेगमेंट ने आउट परफॉर्म किया है बाकी सारे सेगमेंट्स को। और सबसे पहले हम बात करेंगे उन सेगमेंट्स की जिनका 10 ईयर का CAGR 15% या उससे अधिक है। उसमें सबसे पहले हम देखते हैं कि small cap जिसका कि 10 ईयर का CAGR 21.67% है, इसने ये, ये जो रिटर्न है ये कैटेगरी एवरेज का रिटर्न है small cap सेगमेंट का, सभी, सभी सेगमेंट का। सेकेंड पे टेक्नोलॉजी फंड है जिनका कैटेगरी एवरेज 10 ईयर का CAGR 19.76% है। थर्ड है मिड कैप जिनका 10 ईयर CAGR 19.58% है। फोर्थ है लार्ज एंड मिड कैप जिसका 16.60% है। नेक्स्ट है इंफ्रा, ये सेक्टरल फंड है, इंफ्रास्ट्रक्चर फंड जो है 16.21%। छठा है ELSS का इक्विटी लिंक्ड सेविंग स्कीम जो, आ, जिसमें इन्वेस्ट करने से आपको सेक्शन 80C में के अंतर्गत इनकम टैक्स से डिडक्शन की सुविधा मिलती है। इनका 10 ईयर का CAGR 15.80% है। फ्लेक्सी कैप का ये 15.36% और फोकस्ड फंड इनका 10 ईयर का CAGR 5.58% है। अब जैसा कि हम देख पा रहे हैं कि ये आठ सेगमेंट्स हैं mutual Funds के जिनका 15 परसेंट या उससे अधिक का 10 ईयर का CAGR है, जिसमें small cap सेगमेंट ने सारे सेगमेंट्स को आउट परफॉर्म किया है और सबसे जो नियरेस्ट राइवल है उनके वो टेक्नोलॉजी फंड और मिड कैप फंड है, जिनका जिनसे करीब ये दो परसेंट से आउट परफॉर्म किया इन दोनों फंड को ऑलमोस्ट। अब हम बात करेंगे small cap के उन Funds की जिनका रिटर्न पिछले 10 साल में पांच गुना से लेके 12 गुना तक हो गया है और उसमें जो आठ फंड हैं वो है निपॉन का small cap, एसबीआई का small cap, डीएसपी का small cap, कोटक का small cap, फ्रैंकलिन टेम्पल्टन का small cap, सुंदरम का small cap, एचडीएफसी का small cap और आईसीआईसीआई का small cap. और यदि इसका 10 ईयर का हम देखेंगे रिटर्न तो हम देखते हैं कि पिछले 10 साल में निपॉन ने 12 टाइम्स वैल्यू इसका हो गया इन्वेस्टमेंट का। यदि एक लाख जमा किए होंगे ये शायद 12 लाख हो गया होगा और ये 10 लाख जमा किए होते तो ये एक करोड़ बीस लाख के आसपास हो गया होता। स्टेट बैंक small cap में 10 टाइम्स, डीएसपी में 9 टाइम्स, कोटक में 7 टाइम्स, फ्रैंकलिन में 7 टाइम्स, सुंदरम में 6 टाइम्स, एचडीएफसी में 6 टाइम्स और आईसीआईसीआई में 6 टाइम। ये सारे फंड small cap के फंड हैं। फ्रेंड्स, ये रिटर्न देखने में काफी खूबसूरत लगता है, लेकिन इसके साथ साथ इसमें एक और एलोंजी, एक और अटैचमेंट भी है कि small cap सेगमेंट में वोलेटिलिटी अधिक होती है। ये पॉइंट टू पॉइंट रिटर्न की बात बता रहे हैं। हो सकता है कि चूंकि कल का मार्केट, आज का भी मार्केट काफी हाईएस्ट पे था, कल भी हाईएस्ट पे था, तो <coughs> तो सॉरी, तो ये इस पर भी चूंकि पॉइंट टू पॉइंट रिटर्न है तो इस पर डिपेंड करता है कि आपने मार्केट में इंटर कब किया और एग्जिट कब किए। ये जो पोजीशन है ये पोजीशन 4 जुलाई 2007 के एनएवी के बेसिस पर निकाला गया है। जैसे आप जानते हैं मैं कोई mutual fund का, किसी फंड का प्रमोशन नहीं करता हूं, मैं एनालिसिस करता हूं। तो ये रिटर्न वास्तविक रिटर्न है, लेकिन इसमें इन्वेस्टमेंट करने के पहले जो इसके इनबिल्ट रिस्क हैं इसके बारे में भी जानना चाहिए और उसके बाद आप निर्णय लें कि आप उतना रिस्क ले सकते हैं जो small cap में इनबिल्ट है या नहीं। यदि ले सकते हैं तो निश्चित रूप से आपको इन सारे फंडों में से किसी एक फंड में इन्वेस्ट करना चाहिए। हालांकि ये मेरा ओपिनियन, अंतिम ओपिनियन इन्वेस्टर्स का।